असलाम अलेकूम विएर्ज आज की वीडियो में मैं आपको कॉलर शर्ट की कटिंग बताऊंगी और मुझे बहुत सारे क्वेसंद आते हैं कि कॉलर शर्ट के लिए शोल्डर कितना लेना है आर्म होल कैसे लेना है और लेंथ वगरा कितनी होनी चाहिए तो आपके सारे इंच थी तो मैंने यहां पर 38 इंच की कटिंग किया यह आप देख सकते हैं तो जितनी भी आपकी तयार लंबाई हो उसे 2 इंच बढ़ा कर फ्रंट पार्ट करें और उसके बाद चोड़ाई मैं हमने फोल्डिंग करनी है यह बिल्कुल आपने अपनी नॉर्मल शर्ट की त पर फ्रंट पार्ट को हम इलाइदा कर लेंगे इसे तरह मैने बैक का बढ़ किया कैए अब इसकी लंबाई मैं और इनॉर्मल थी त्यार लंबाई से थी 6 इंच थी तो 3 इंच बढ़ाएंगे यह 39 इंच है तो इस तरहां से बैक का पार्ट फरंट के पार्ट से 1 इंच बढ़ा आएगा देखिए मैंने इसको भी 12 इंच पर फोल्ड कर लिया है जिस तरह हमने फरंट को किया था जो 1 इंच हमारा बैक के पार्ट में बढ़ा है उस पर हम निशान लगाकर एक लाइन बना लेंगे इस तरहां से और इसके उपर हम फरंट का पार्ट रखेंगे इसी तरह फोल्ड करके यह देखिए इस तरहां से और मार्किंग हमने सारी फरंट से आगे कंटिन्यू करनी है सबसे पहले शोल्डर के लिए साड़े साथ इंच पर मार्क करेंगे आप अपने शोल्डर का आधा मार्क कर लें जो नॉर्मल शर्ट पे मार्किंग करते हैं वो ही मार्किंग हमने यहां करनी है इसमें हमें आधा इंच या इंच बढ़ाने की जरूरत नहीं होती तो collar shirt के लिए भी आपने shoulder उतना ही लेना है और armhole भी अपनी normal कूर्थी के लिहाज से ले मैं यह 7.5 इंच normal shirt में लेती हूँ, वही मैं यहाँ लूँगी यह 7.5 इंच में जो आधा इंच shoulder slope का होता है वो शामिल है, यहनी armhole 7 इंच है अगर आपका size बड़ा है तो आप पंदना पे marking करें, अगर आपका normal size है तो आप 14 इंच पे marking कर लें, मैं यह 14.5 इंच पर निशान लगा रही हूँ तो 14 से पंदना के बीच में आपने कमर के लिए एक line लगानी है और front part से, सारी marking हम front shirt से करें, यह आप देख सकते हैं front part से 21 से 22 इंच पर हम hip की marking करते हैं तो मैंने 21.5 पर निशान लगा लिया है यह हम lines बना लेंगे, अब हम marking करेंगे, यहाँ पर हम chest की marking करते हैं chest का चौता हिस्सा 9 इंच है, आधे इंच की losing के साथ मैंने 9.5 इंच पर निशान लगाया है और 1 से 1.5 इंच पर हम cutting का निशान बनाएंगे कमर का चौता हिस्सा 7.5 इंच है मेरे पास 30 इंच कमर के लिहाज से और 1.5 इंच losing कर रखते हुए मैं 8 इंच पर निशान लगाऊंगी और 1 से 1.5 इंच पर हम cutting का निशान बनाएंगे और hip brown का 14 इंच 10 इंच है मेरे पास इसमें 1 इंच की losing के साथ मैंने 11 इंच पर निशान लगाया है और यहाँ पर हम cutting का निशान बना लेंगे अब हम stitching के निशान को मिलाएंगे और इसके लिए मैं आपको एक एहम बात बताती चलू यह देखिए पहले हम सीधी लाइन बनाएंगे इस तरह अगर आपके पास curve ruler है तो बहुत असानी हो जाएगी आपको अगर आपके पास curve ruler नहीं है तो इसके इसमें यह देखिए इस तरह से थोड़ी से आपने गुलाई देनी है बाहर की तरफ और इसी तरह उपर को जब आप कमर और चेस्ट को मिलाएं तो सीधी लाइन लगाकर हलकी सी गुलाई उपर के हिसे में देंगे यहां से थोड़ी सी इस तरह से cutting करेंगे ठीके सौरी स्टिचिंग करेंगे और साइट पर हम cutting के निशान पर lines मिला लेंगे इस तरह अब हमने आर्म होल की गुलाई देनी है तो दो इंच पर मैं यहां निशान लगाऊंगी और इस निशान से हम कर्व गुजारेंगे जिसको हम cutting के निशान से मिला रहे है और तकरीबर इस line के center तक हम गुलाई ले आएंगे फ्रंट के लिए हम अंदर की तरफ एक इंच पर निशान लगाएंगे और इस निशान को उपर से मिला देंगे हमने सारी marking फ्रंट शर्ट के रहास्ते की है जो बैक का एक इंच एक्स्ट्रा है वो उपर को इलाइदा है आर्मोल की कर्व हम इस line से गुजारेंगे इस तरह नेकी चोड़ाई के लिए हम 3 इंच पर निशान लगाएंगे तो कॉलर में नॉर्मली 3 इंच चोड़ाई होती है और फ्रंट शर्ट की गहराई भी 3 इंच लेते हैं चैनिस कॉलर में मैं यहां पर राउंड कॉलर बनाऊंगे इसलिए मैं यहां पर भी कटिंग नहीं करूंगी उसकी चोड़ाई और लंबाई में थोड़ा फर्क रख सकते हैं हम तो बैक का पार्ट जो है इसकी भी चुड़ाई 3 इंच है और जो यहां पर बैक के पार्ट पर जो हम स्लोप देते हैं वो हम उपर के हिस्से में देंगे ठीक है और शोल्लर स्लोप भी हम उपर के हिस्से से देंगे अब हम cutting कर लेंगे पहले हम back apart cut करते हैं तो पहले हम back armhole की cutting करेंगे sides पर cutting के निशान से हम cutting करेंगे अब हम back apart separate कर लेंगे और front की cutting करेंगे front part पर necky, चोड़ाई और गहराई तीन इंच रहती है Chinese collar में और यहां पर गुलाई दी हुई है अगर हमने तो हम cutting कर लेंगे मैंने round collar बनाना है इसलिए मैंने marking नहीं की थी अब हम armhole की cutting कर लेंगे इस तरह से हमारी collar कुर्टी cutting हो चुकी है I hope कि आपके सारे doubts clear हो गए होंगे वीडियो अच्छी लगे तो इसको like करें हमारी चैनल को subscribe करें और अगली वीडियो तक के लिए अल्लाँ आफिस